आप सभी फ्रेंड का वेलकम है एक नई वीडियो में। तो फ्रेंड, जैसा कि आप संडे को इंतज़ार करते हैं हमारी न्यू वीडियो का, उसी तरह हम इंतज़ार करते हैं आपसे मिलने के हर संडे को। तो फ्रेंड, हमारी वीडियो Nursery पे ही रहती हैं, तो आज हम फिर Nursery पे आ गए हैं आपको घुमाने के लिए। तो चलते हैं Nursery पे क्या-क्या प्लांट आपको देखने को मिलते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे गुलाब पे। तो फ्रेंड, इस समय Nursery पे आपको सभी Nursery पे इंग्लिश और हमारी देसी वैरायटी के जो गुलाब होते हैं वो आपको मिल जाएंगे। फ्रेंड्स, गुलाब की केयर कैसे की जाती है हमारे चैनल पे डिटेल में वीडियो है, तो आप चेक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हर Nursery पे आपको हंड्रेड रुपीज़ का गुलाब मिल जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे कई कलर हैं। इसमें दोस्तों सबसे प्यारा कलर जो होता है वो होता है आबरा का डाबरा, जो कि एक वैरायटी है। वो बहुत ही खूबसूरत गुलाब होता है। इसमें कई कलर आपको मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप किसी भी Nursery पे अपने मनपसंद गुलाब बाय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये समय बहुत ही अच्छा है गुलाब लगाने के लिए। चलते हैं अपने नेक्स्ट प्लांट पे। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट प्लांट है हमारा गुड़हल। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हाइब्रिड है। हाइब्रिड जो गुड़हल होता है उसका फ्लावर बहुत बड़े साइज का होता है फ्रेंड्स। तो आप इनको ले सकते हो और ये कई कलर में आपको मिल जाएंगे, येलो, रेड, पिंक, कई कलर में आपको ले सकते हैं आप इनको। और इसकी एक देसी वैरायटी भी आती है जो आपको नर्सरियों पे बहुत आराम से मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, नया जो प्लांट है वो है Marigold, गेंदे का प्लांट। बहुत ही खूबसूरत, ये कई कलर में मिल जाते हैं हमारे को। तो फ्रेंड, इसकी कोई ज़्यादा केयर नहीं होती है, बस इसको आप इसको जब भी लगाएं तो मिट्टी के गमले में ही लगाएं तो आपका ये प्लांट बहुत अच्छे से चलेगा। अब प्लास्टिक के गमले में हमसे ध्यान नहीं रहता है, ओवर वाटरिंग हो जाती है। हमको ऊपर लगता है कि इसकी मिट्टी सूखी और हम पानी दे देते हैं, तो उससे क्या होता है, इसकी जड़ें जो होती गल जाती हैं। तो आप देख सकते हैं, इसको बस नमी चाहिए, ओवर वाटरिंग नहीं चाहिए। अगर ओवर वाटरिंग कर देते तो आपका ये प्लांट बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। तो आप इस बात का ध्यान रखें कि जब भी इस प्लांट को आप लगाएं अपने घर पे तो ओवर वाटरिंग ना करें। और फ्रेंड, जैसे ये देख सकते हैं कितनी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है, कितनी अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। ऐसी फ्लावरिंग के लिए फ्रेंड्स, इसमें अगर डीएपी के दाने हर पंद्रह दिन में डालते रहें तो ऐसे ही आपका प्लांट भी फ्लावरिंग करेगा। फ्रेंड्स, अभी ये प्लांट जो है ये अप्रैल तक ऐसे ही फ्लावरिंग करेंगे। उसके बाद हम गेंदे की जो समर में वैरायटी लगती है वो हम लगा सकते हैं, तो उसकी सीडलिंग इस समय कर सकते हैं। और ये जो सर्दियों के प्लांट है ये अप्रैल तक चलेंगे, उसके बाद फिर इनकी लाइफ साइकिल पूरा हो जाता है। तो फ्रेंड्स, अब चलते हैं अपने नेक्स्ट प्लांट की तरफ।
तो फ्रेंड्स, जैसे Marigold की ये वैरायटी जिसे जाफरी के नाम से जानते हैं बहुत नर्सरियों पे, तो ये प्लांट की हाइट कुछ ज़्यादा नहीं होती है और इसमें खुशबू कुछ अच्छी आती है। तो अभी मैं यह देख रहा हूँ तो काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। ये प्लांट आपको बीस रुपये में मिल जाएगा, किसी भी Nursery पे आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसकी भी केयर सेम उसी तरह से है जैसे हम अपने उस वैरायटी की हाइब्रिड की करते हैं, उसी तरह की ये एक तरह से देसी वैरायटी हमारी। तो ये भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है, काफ़ी हैवी फ्लावरिंग इसमें होती है और इसकी भी केयर हमें वैसे ही करनी है। इसमें भी ओवर वाटरिंग हमें ख्याल रखना है, ओवर वाटरिंग ना हो, इससे इसकी जड़ें ख़राब हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट प्लांट है फ्रेंड्स, इसको क्रिसमस ट्री के नाम से जानते हैं। ज़्यादातर नर्सरियों पे, मैंने कई Nursery पे गया तो इसी नाम से ही इसको जानते हैं। तो ये प्लांट आपको फिफ्टी रुपीज़ का मिल जाएगा, ये देख सकते हैं। छोटे से मिट्टी के गमले में लगा है जो कि छः इंच का है, देख सकते हैं।
बड़ी मिट्टी चिकनी है।
ये देखिए, और ये प्लांट जो कि बहुत बड़ा हो जाता है, तो आप इसको ना जब भी लगाएं तो इसको भी मिट्टी के गमले में लगाएं। फ्रेंड्स, मैं मिट्टी के गमले ही कहता हूँ, जो नए नए लोग प्लांट लगाने का शौकीन हुए हैं तो वो मिट्टी के गमले लगाएं, क्योंकि प्लास्टिक के गमले में जब वो प्लांट लगाते हैं उनके प्लांट ख़राब हो जाते हैं, फिर वो बागवानी से उनका दिल टूट जाता है, वो कहते हैं हमारे से पौधे लगते नहीं हैं। तो इसीलिए आप जब भी लगाएं तो मिट्टी के गमले में ही लगाएं, तो आपका प्लांट जो है कि अच्छे से ग्रो होगा। चलिए फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। तो यहाँ का एड्रेस भी नोट कर लीजिए। अब आपको कुछ गमले दिखाते हैं। तो इधर देखिए फ्रेंड्स, इस पे Nursery पे आपको गमले मिल जाएंगे। तो देखिए ये सेरामिक पॉट होते हैं। तो फ्रेंड्स, ये कई डिज़ाइन में आपको मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी दोस्तों? वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है ऐसी वीडियो, तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। आपका सब्सक्राइब करने में कुछ भी टाइम नहीं लगेगा और हमें वीडियो बनाने में बहुत टाइम लगता है, तो आप हमारी मेहनत के लिए एक सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सेरामिक पॉट मिल जाएंगे और कई डिज़ाइन के आपको मिल जाएंगे। तो आप अपने मनपसंद कलर है जो कि बाय कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये ढाई सौ रुपये और कई रेट के हैं। तो इस पे हम किसी और दिन डिटेल में वीडियो बनाएंगे। तो आज की वीडियो कैसे लगी आप हमें कमेंट करके भी बताइए। और ये देखिए ये फिफ्टी रुपीस है, देख सकते हैं। तो इसमें छोटे प्लांट अगर हम कैक्टस वगैरह लगाएं तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो जल्दी आपके लिए नई नई वीडियो हम और लेकर आएंगे कि आप कौन से गमले में किस तरह का प्लांट लगा सकते हैं।
हाँ दोस्त ये।
तब तक अपना ख्याल रखिए और अपनी बागवानी का भी ख्याल रखिए। जल्दी आपसे फिर मुलाकात होती है एक नेक्स्ट वीडियो में किसी नए पौधे के साथ।